Hello guys, welcome to our YouTube channel. Question लेकर के आए हैं आपके सामने हम 1.789। अब अगर इस क्वेश्चन में आप देखें तो 89 के ऊपर एक निशान लगा है जिसे हम कहते हैं बार का निशान, और इस बार के निशान का मतलब होता है कि 89 जो है वो 89 89 89 ये रिपीट होता रहेगा क्वेश्चन के अंदर, यानी क्वेश्चन टर्मिनेट नहीं होगा बल्कि जो है 89 89 89 ये क्वेश्चन चलता रहेगा। ऐसे क्वेश्चन को आपने कन्वर्ट करना है पी बाई क्यू के फॉर्मेट में, यानी 1.789 पॉइंट ये बार है पास 89 के ऊपर, इसका मतलब ये 8989, ये इसका मतलब मैं इसे लिख सकता हूँ 1.7898989 इस तरीके से आप पास ये क्वेश्चन लिखा हुआ हो सकता है। तो चाहे क्वेश्चन आप पास इस तरीके से लिखा हुआ हो और चाहे क्वेश्चन आप पास इस तरीके से लिखा हुआ हो, दोनों का मतलब सेम ही है, दोनों का मेथड भी सेम है करने का। तो अब हम कैसे करें क्वेश्चन को, तो आपने करना क्या है, इसे आपने कन्वर्ट करना है पी बाई क्यू के फॉर्मेट में, यानी आपने इसे परिमेय संख्या बनाना है, रैशनल नंबर बनाना है। तो अब बस ये ये अकलमंदी मत दिखा देना, कभी अकलमंद बन बैठोगे जी हम तो ऐसा कर लेते हैं, मेरे पास कोई बार लगा है, यहाँ पॉइंट के नीचे एक लगा देते हैं और एक दो तीन तीन और तीन जीरो लगा देते हैं। अगर आप ऐसा करेंगे तो क्वेश्चन बिल्कुल ये गलत है, हम ऐसा बिल्कुल भी नहीं करेंगे। ये हम तब कभी नहीं करेंगे जब इसके ऊपर बार का निशान लगा होगा। हाँ, मान लीजिए अगर आप पास खाली लिखा है सेवन पॉइंट सिक्स, अब देखो ना तो कोई बार लिखा है और ना सिक्स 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 आगे कहीं लिखा है, सवाल सिर्फ यहीं पर ख़त्म है। उस केस में आप कर सकते हैं, इसके नीचे आप वन लिख देंगे, जीरो लगा देंगे तो सेवेंटी सिक्स अपॉन टेन, इस केस में आप इसको ऐसा कर सकते हैं अगर सिर्फ ये लिखा है तो। लेकिन अगर ऊपर बार लगा है तो फिर आप ऐसा करने की कभी भी कोशिश मत करना। तो फिर क्या करेंगे, तो हम ऐसे केस में हम इसको लेट कर लेते हैं, यानी हम इसको मान लेते हैं कि आपके पास जो है ये क्या है, ये एक्स के इक्वल है 1.789 बार, और मैं इसको नाम देता हूँ, मेरे पास ये फर्स्ट है। और जैसे मैंने आपको बताया कि आपका चूंकि रिपीट हो रहा है तो आप इसे लिख सकते हैं seven point eight nine eight nine, आपके पास ये चलता रहेगा। अब देखो अब क्या करना आपने, हमने इसको मल्टीप्लाई करना है किससे, ये देखो बार जो लगा है या जो मेरे पास कितने डिजिट रिपीट हो रहे हैं, बार कितने डिजिट के ऊपर लगा है या फिर कितने डिजिट इस क्वेश्चन के अंदर रिपीट हो रहे हैं। तो जितने भी डिजिट इसके अंदर रिपीट हो रहे होंगे आपने वन के आगे उतने ही जीरोस लगाने, बस ये ध्यान कर लो। अगर आप पर दो डिजिट रिपीट हो रहे हैं या दो डिजिट के ऊपर बार लगा है तो आप दो जीरो लगाएंगे। अगर एक ही डिजिट रिपीट हो रहा है या एक ही डिजिट के ऊपर बार लगा है तो वन के आगे सिर्फ आप एक ही जीरो लगाओगे। अगर तीन डिजिट रिपीट हो रहे हैं या तीन डिजिट के ऊपर बार लगा है तो आप वन के आगे तीन जीरोस लगाओगे। तो जाहिर सी मेरे पास यहाँ पर तो सिर्फ दो ही डिजिट ऐसे हैं जिनके ऊपर बार लगा है या दो ही डिजिट ऐसे हैं जो रिपीट हो रहे हैं। कौन कौन से, एट और नाइन। पहला डिजिट एट, दूसरा डिजिट नाइन। तो एट और नाइन रिपीट हो रहे हैं, सिर्फ दो डिजिट रिपीट हो रहे हैं, इसलिए वन के आगे मैं दो जीरोस लगाऊंगा, हंड्रेड बन जाएगा। मैं इस इक्वेशन को हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लूंगा, तो मैं लिख देता हूं मल्टीप्लाइंग it by, इसे मल्टीप्लाई कर लेते हैं किससे जी, हंड्रेड से। तो जैसे ही हम इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपस क्या हो जाएगा, हंड्रेड एक्स, मल्टीप्लाई कर लो जिसको हंड्रेड एक्स। और ये आपको पता होना चाहिए कि जब मैं इसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करूंगा तो ये पॉइंट यहाँ से खिसक के हंड्रेड में कितने जीरोस हैं, दो जीरोस, तो ये ये पॉइंट यहाँ से दो डिजिट खिसकेगा किधर की तरफ, राइट हैंड की तरफ। जब मल्टीप्लाई करते हैं हमेशा पॉइंट राइट हैंड की तरफ खिसकता है, और जब हम डिवाइड करते हैं तो पॉइंट हमेशा लेफ्ट हैंड की तरफ खिसकता है, ये ध्यान कर लेना। तो अब हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो पॉइंट यहाँ से उठ के आप पास आ जाएगा सेवन एट के बाद। तो यहाँ पर थोड़ी सी ट्रिक भी है, उसको हम इस्तेमाल करेंगे। तो वन सेवन एट पॉइंट क्या हो जाएगा पास, ये वन सेवन एट पॉइंट आप पास क्या बन जाएगा, आगे क्या है नाइन एट। अब यहाँ पे आ जाते हैं नाइन एट है ना, अब मेरे पास फिर नाइन एट, फिर आप इसको बस चलाते रहो आगे ऐसे ही। अब हम क्या करेंगे, इसको हम लिख सकते हैं हंड्रेड एक्स। देख अब क्वेश्चन में देखो आपस क्या था, असल में हमने यही देखना है, क्वेश्चन में जो दे रखा था क्वेश्चन में जो वन सेवेंटी एट पॉइंट, देखो क्वेश्चन में क्या था हमारे पास, जो पहला डिजिट है उसके ऊपर बार नहीं है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो पहला डिजिट है पॉइंट के बाद उसके ऊपर तो हम बार लगाएंगे नहीं, यहाँ पर नाइन के ऊपर तो बार लगेगा नहीं, लेकिन आपको पता है कि रिपीट भी eight nine eight nine eight nine हो रहा है, तो इसलिए हम क्या करेंगे, बाद का जो एट नाइन बचा आपके पास ये वाला, इसके ऊपर हम बार लगा देंगे, इसका मतलब ये रिपीट होता रहेगा। और इसको बना दे दूंगा, मेरे पास इक्वेशन है कौन सी, सेकंड। और क्या कर लेंगे हम यहाँ से सेकंड इक्वेशन से फर्स्ट इक्वेशन को क्या कर देंगे जी, माइनस कर देंगे। ये आपका सेकंड इक्वेशन है हंड्रेड एक्स, और फर्स्ट इक्वेशन में इधर की तरफ क्या लिखा था आप पास एक्स, ये हमने एक्स एक्स जो है इसको लेट कर लिया था, इसलिए आप पास क्या आ गया जी, ये आ जाएगा x minus x equals to, फिर आप पास क्या है one seventy eight point nine eight nine bar, क्योंकि पॉइंट के बाद नंबर ऑफ डिजिट्स का इक्वल होना ज़रूरी है। जितने डिजिट मेरे पास इक्वेशन सेकंड में है पॉइंट के बाद, उतने ही डिजिट मेरे पास इक्वेशन फर्स्ट में भी होने चाहिए पॉइंट के बाद। अगर नहीं है तो मुझे उसे माइनस करने में दिक्कत आ सकती है। मेरे पास यहाँ पे क्या था इक्वेशन फर्स्ट में one point seven eight nine bar, तो one point seven eight nine bar. अब देखो इसको माइनस कर लेते हैं, माइनस करना है हमने तो, तो आप यहाँ क्या बचेगा, तो आप बचा हंड्रेड नाइन्टी नाइन एक्स। अब यहाँ से माइनस करो, अब यहाँ देख रहे होंगे पॉइंट जिनके ऊपर बार लगा हो तो सेम ही है, तो इन्हें तो माइनस भी कर दो कोई फर्क तो पड़ेगा नहीं, यानी जीरो बचेगा आप पास। और यहाँ नाइन में से सेवन जाएगा तो आप पास टू बचा पॉइंट, फिर आप पास एट में से वन जाएगा सेवन हो गया, ठीक है जी। और आप पास यहाँ पर सेवनटीन है ये, सो आप पास क्या हो जाएगा, जब एक्स की वैल्यू निकालोगे तो one seventy seven point two upon में नाइन्टी नाइन। आप चाहें तो ये पॉइंट उठा के नीचे ला सकते हैं और इसको डिवाइड कर लो, और डिवाइड करने के बाद मेरे ख्याल से आप इसे आठ सात पंद्रह और दो सत्रह, तो ये देखो आ, मेरे ख्याल से सात और दो नौ, सात और एक आठ, नौ, एक ही से डिवाइड नहीं हो रहा, बस टू से अगर आप चाहें तो टू से डिवाइड इसको कर सकते हैं और यही होगा आप पास उस केस में इसका आंसर। यानी इसका मतलब ये जो आपके पास क्वेश्चन था one point seven eight nine bar, वो किसके इक्वल है जी, one seven seven two upon में नाइन नाइन ज़ीरो, ये है इसका आंसर। टू से आप डिवाइड करना चाहें तो टू से डिवाइड कर सकते हैं, आपके पास आंसर आ जाएगा टू से डिवाइड करने के बाद। अगर आप यहाँ भी छोड़ना चाहें तो ये भी इसका आंसर है। फिर भी कोशिश देखो हमने पूरी पूरी की है कि आपके भेजे में दिमाग, भेजे में घुस जाए, और अगर फिर भी कोई डाउट है, कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। वीडियो का कमेंट बॉक्स खुला है। आपके पास कोई क्वेश्चन इस तरीके का है जिसमें आप फंसे हुए हैं या आपको कहीं से समझ नहीं आ रहा, सोल्यूशन तो बहुत जगह आपको मिल जाएंगे, समझ नहीं आ रहा, आप क्वेश्चन हमें भेजिए, हम पूरी पूरी कोशिश करेंगे वो क्वेश्चन आपको समझाने की। अगर हमारे चैनल पर नए हैं या पुराने हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया, बहुत सारे ऐसे भी होते हैं ना कि वीडियो देखते रहेंगे देखते रहेंगे लेकिन सब्सक्राइब नहीं करेंगे, तो अगर आप उन लोगों में से हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को शेयर और लाइक करना ज़रूर, मतलब बिल्कुल ना भूलें, ताकि ये ज़रूरतमंदों तक भी वीडियो पहुंच जाए। भाई अपने यारों और दोस्तों को चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करने के लिए बोलें, खाली अकेले आप ही फ़ायदा ना उठाएं। Thank you very much.